हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बेल स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये बैक नेक डिज़ाइन है इसका। बेल स्लीव्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मीटर का फैब्रिक लिया है नेट का, क्योंकि मैं इसमें डबल लेयर लगा रही हूँ। अगर आप एक सिंगल लेयर ही लगा रहे हैं तो आधा मीटर फैब्रिक ही लीजिएगा। और इसका जो फ्रंट पार्ट है वो मैंने बोट नेक पर बनाया है। फ्रंट पार्ट के गले की विड्थ रखी है चार इंच और गले की लंबाई रखी है साढ़े पाँच इंच। तो ये इसका फ्रंट पार्ट है और इसका स्लीव्स डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, बेल स्लीव्स। तो ये स्लीव्स बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, मैं आसान तरीके से ही आपके साथ इस वीडियो को शेयर करूँगी और बनाने में ये, लगने में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखती है। फ्रेंड्स, ये इसका बैक पार्ट है जो मैं आप लोगों के साथ इसका डिज़ाइन पहले शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको इसका लिंक दे दूँगी, आप देख के इसे बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर इसकी कटिंग भी बता रही हूँ स्लीव्स की कैसे करनी है। सबसे पहले आपको बैक पार्ट का आर्म होल नाप लेना है कि कितना है। तो डेढ़ इंच मार्जिन का छोड़ के ऊपर से आधा इंच मार्जिन का छोड़ के आपको आर्म होल नापना है। तो मेरे मेजरमेंट में ये साढ़े सात इंच आ रहा है। अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पर रख लेंगे, डबल फोल्ड कर लेना है। चार लेयर में आ गया है कपड़ा हमारा। दो स्लीव्स की कटिंग करेंगे, कपड़े के बंद भाग को हम अपनी तरफ रख लेंगे। और आप अब आपको यहाँ पर टोटल लंबाई नाप लेनी है, तो कितनी लेंथ आप रखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर टोटल लंबाई रखूँगी अपनी स्लीव्स की चौदह इंच। तो देखिए यहाँ पर साढ़े दस इंच की हमने ऊपर की स्लीव्स कटिंग करनी है जो हमारे कोनी कोनी तक आएगी, उसके नीचे बेल स्लीव्स आएगी। तो देखिए यहाँ पर आपको जितनी भी लेंथ रखनी है अपने अकॉर्डिंग आप लेंथ ले लीजिए, जितना भी आप रखना चाहते हैं, सत्रह इंच, अठारह इंच या सोलह इंच, उसके हिसाब से आप लंबाई लीजिएगा। कोहनी तक आपको जितना मेज़रमेंट लेना है अपनी हाथों के हिसाब से आप नाप कर लीजिएगा। तो साढ़े दस इंच मैंने लिया है स्लीव्स के लिए और साढ़े सात इंच लिया है मैंने आर्म होल। आर्म होल अपने सात इंच नापा था, उसमें आधा इंच प्लस करके साढ़े सात इंच यहाँ पर मैंने लिया है और तीन इंच पे हम इसे डाउन कर देंगे इस तरीके से। इस स्लीव्स को आपको डाउन करना है तीन इंच पे और स्लीव्स का पैटर्न ड्रॉ कर देना है। नीचे से बॉटम लेना है साढ़े पाँच इंच और डेढ़ इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ मार्जिन का। मैं यहाँ पर छत्तीस साइज़ का स्लीव्स कटिंग कर रही हूँ, थर्टी सिक्स साइज़ का। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा नाप के। तो स्लीव्स का पैटर्न मैंने ड्रॉ कर लिया है, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए और अब हम कर लेंगे इसकी कटिंग। तो इस तरीके से हमने अपनी स्लीव्स को कट कर देना है।
ये देखिए, स्लीव्स का पैटर्न कटिंग हो गया है। आधा इंच का यहाँ पर हम डाउन कर देंगे इसे। तो ये गहराई देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारी स्लीव्स की फिटिंग अच्छी नहीं आती है। साथ ही साथ आप इसमें मार्किंग भी कर ले ताकि स्लीव्स जोड़ते समय आपको ध्यान रहेगा कि ये पार्ट आपको फ्रंट में ही लगाना है। तो चलिए अब मैं आपको बेल स्लीव्स के लिए मेज़रमेंट बताती हूँ। तो मैंने आपको टोटल लेंथ चौदह इंच बताया था, इसे बढ़ा करके मैंने सत्रह इंच कर लिया है, क्योंकि चौदह इंच पे ये बहुत ही ज़्यादा छोटा हो जाएगा और मुझे डबल लेयर भी लगानी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने टोटल लेंथ सत्रह इंच कर लिया है, इसमें से ऊपर का माइनस करके साढ़े छः इंच का हमने बेल स्लीव्स कटिंग करना है। तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पर मैंने एक मीटर का कपड़ा लिया है, इसे मैं आपको पूरा खोल कर दिखाती हूँ, फिर इसे जमाना किस तरीके से आपको वो भी देखिएगा। तो ये रहा मेरा एक मीटर फैब्रिक, ये देखिए तीन लेयर की अगर आप बनाते हैं तो डेढ़ मीटर फैब्रिक लीजिएगा, और कोई सा भी फैब्रिक आप ले सकते हैं, कॉटन का या शॉटन का या नेट आप या शिफॉन या जॉर्जेट, कोई सा भी फैब्रिक आप इसमें ले सकते हैं। फैब्रिक थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए जिससे कि स्लीव्स का लुक अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर किस तरीके से कपड़े को रख रही हूँ। मैं यहाँ पर मशीन पे बता रही हूँ। नीचे अगर आप इसे रखेंगे तो ये और भी अच्छे से बराबर से रखा जाएगा कपड़ा। तो इस तरीके से आपको इसे रख लेना है यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से आपको इसे पिन कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये दोनों तरफ से बंद भाग हो गया है और इसकी कटिंग आपको बंद भाग से ही करनी है। देख सकते हैं आप एक तरफ से जहाँ पर मैंने पिन लगाया है वहाँ से ये ओपन है और ऊपर की तरफ से ये बंद है। तो एक मीटर कपड़े को हमने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। अब स्लीव्स का जो बॉटम है मार्जिन छोड़ के उतना बॉटम आपको नाप लेना है। मैंने साढ़े पाँच इंच लिया था, उसका हाफ कर लेंगे हम यहाँ पर। उसका हाफ लेना, साढ़े पाँच इंच का हाफ यहाँ पर पौना तीन इंच लेंगे। ये देखिए आप ढाई इंच भी ले सकते हैं क्योंकि ये अम्ब्रेला पैटर्न पे बनेगा तो थोड़ा सा ये लूज़ हो जाता है कटिंग करने पे। तो मैंने यहाँ पर पौना तीन इंच पे मार्क कर लिया है, ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर हमने टोटल लेंथ नाप लेनी है। तो मैंने यहाँ पर साढ़े छः इंच नापा था, इसमें आधा इंच में मार्जिन का प्लस करके सात इंच पर मार्किंग कर रही हूँ, क्योंकि नीचे हमें फोल्ड करने के लिए भी एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए और ऊपर से जब हम इसे जॉइंट करेंगे तब भी हमें एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए। तो आधा इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा लिया है और आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसकी मार्किंग कर दी है गोलाई में। थोड़ा सा ऊपर करके कट कीजिएगा क्योंकि ये फैल जाता है पैटर्न, अम्ब्रेला पैटर्न पे है और ये नेट भी है तो इसे खींचना बिल्कुल भी नहीं है। ऊपर जहाँ पर हमने मार्किंग की है वहाँ से थोड़ा ऊपर से ही मैंने इसकी कटिंग किया है। तो देखिए यहाँ पर ये पैटर्न हमारा कटिंग हो गया है। एक मीटर कपड़े में टोटल चार पैटर्न हमारे ये देखिए, यहाँ पर चार पैटर्न मेरे कटिंग हो गए हैं। तो देखिए, चार पैटर्न मैंने इस तरीके से कट कर लिए हैं एक मीटर कपड़े में। तो दो पैटर्न मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं और इन्हें मैं थोड़ा शॉर्ट कर देती हूँ क्योंकि एक लेयर हमारी बड़ी रहेगी और उससे छोटी एक लेयर आएगी। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर दो पैटर्न निकाल लेने हैं स्लीव्स के और इन्हें शॉर्ट करके मार्किंग कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर लगभग साढ़े चार इंच पर मार्क कर रही हूँ। मैंने साढ़े पाँच इंच पर मार्क कर रही हूँ। नीचे से मैंने डेढ़ इंच इसका कम कर दिया है लेंथ में। तो इस तरीके से पहले आपको काफ़ी आसानी रहेगी। पहले आप चारों पैटर्न साथ में कट कर लें, उसके बाद आप इसे नीचे से शॉर्ट कर दें। तो ये बहुत ही आसान रहेगा आप लोगों के लिए और इसमें समय भी कम लगेगा। तो देखिए, प्रॉपर कटिंग हमारी बेल स्लीव्स की हो गई है इस तरीके से। इसके बाद आप नीचे से अगर आपको कहीं पर कम ज़्यादा लग रहा है तो उसे आप कट करके बराबर कर लें। तो मैं आपको यहाँ पर रख कर दिखाती हूँ। एक बड़ा पैटर्न लिया है लेंथ में और एक पैटर्न मैंने छोटा लिया है। इसके ऊपर इसे रख लेना है, हमें अच्छे से सेट कर लेना है और फिर हम यहाँ पर इस पर पिन लगा देंगे और इसकी सिलाई कर देंगे ऊपर से। आप चाहें तो पिन भी लगा सकते हैं। मैं इसे सिलाई लगाकर अटैच कर देती हूँ ताकि दोनों स्लीव्स हमें लगाने में आसानी रहे। तो इस पर हम एक रफ स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक रफ स्टिच लगाकर इन दोनों को जॉइंट कर दिया है। अब हम इसका बॉटम फोल्ड कर लेते हैं। तो नीचे का बॉटम फोल्ड करने के लिए मैंने यहाँ पर ये मेरे पास यहाँ पर देखिए, अगर आप चाहें तो पीको कर सकते हैं। मेरे पास ये पीको फुट नहीं है, इससे आप बारीक सिलाई लगा सकते हैं। तो मेरे पास ये वाला फुट है, जिससे कि मैं नीचे का जो बॉटम है वो फोल्ड कर लेती हूँ। तो इससे मैं नीचे का बॉटम फोल्ड कर रही हूँ। अगर आपके पास पीको मशीन नहीं होता है तो आप डबल सिलाई यहाँ पर कर सकते हैं। मशीन से आप बारीक सिलाई यहाँ पर लगा सकते हैं या फिर आप अपना ब्लाउज़ रेडी करने के बाद बाहर से पीको भी करवा सकते हैं, क्योंकि पीको करने से इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। अब देखिए, हमने दोनों बॉटम को फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। अब मैं अपना स्लीव्स का पैटर्न तैयार कर रही हूँ। तो स्लीव्स का पैटर्न हमने इस तरीके से तैयार कर लेना है। चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके निकाल देंगे।
तो मैंने स्लीव्स का पैटर्न तैयार हो गया है और ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा पैटर्न हमारा। इसके बाद हम इसे अटैच कर लेते हैं। तो अटैच आपको देखिए यहाँ पर इस तरीके से करना है। सेंटर से हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे। एक तरफ से मैंने कर लिया है, अब मैं दूसरी तरफ से कर रही हूँ इस तरीके से। दोनों तरफ से हमने स्लीव्स को जॉइंट यहाँ पर कर लेना है और अब हम अपने ब्लाउज़ में फिटिंग लगा लेंगे। तो फिटिंग जैसे हम नॉर्मल लगाते हैं, मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ कि फिटिंग कैसे लगाते हैं, काफ़ी सारे वीडियोस चैनल पर अपलोड भी हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपने ब्लाउज़ पे कॉर्नर की सिलाई लगा दी है। ब्लाउज़ की सीधी तरफ एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर देंगे और अब हम अपने ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे मेन फिटिंग लगाने के लिए। ये छत्तीस साइज़ का ब्लाउज़ है, उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर मेजरमेंट ले लिया है। स्लीव्स का आपका जो भी मेजरमेंट होता है आप वो लीजिएगा और यहाँ पर मार्किंग कर लीजिएगा। अब हमें यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। बेल स्लीव्स इसी तरीके से अटैच होती है और जो कट कर बेल स्लीव्स बनती है वो अलग तरीके से बनती है और ये प्रॉपर बेल स्लीव्स है। तो देखिए यहाँ पर इसे आपको इस तरीके से जॉइंट करना है। स्लीव्स के पैटर्न को आपको नीचे की तरफ रख लेना है और इस तरीके से यहाँ पर आपको इसे पकड़कर, आप चाहें तो पिन लगा सकते हैं, मैं इसी तरीके से कर रही हूँ। आप पिन लगा लेंगे तो वो ज़्यादा इजी रहेगा। तो देखिए यहाँ पर ये जो भाग होता है जब हम इसे जोड़ते हैं तो ये बढ़ जाता है और इसे आपको खींचना बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये अम्ब्रेला पैटर्न पर होता है। तो आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए जाना है और सिलाई लगाते जाना है आपको इस तरीके से। अगर आपका नीचे का ये पैटर्न बढ़ जाता है तो आप इसमें छोटी छोटी चुन्नट डाल सकते हैं, तो वो भी पैटर्न अच्छा लगता है और ये जो फैब्रिक है आपका वो भी कम हो जाएगा अगर आपका पैटर्न बढ़ जाता है तो। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पक्का कर दिया है। नीचे का जो जॉइंट है यहाँ पर इसे आपको अंदर की तरफ कर देना है और इसे इस पर भी आपको सिलाई कर देनी है। तो ये स्लीव्स का डिज़ाइन हमारा बन के रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।